नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं liver function test के बारे में। तो liver function test का मतलब होता है ऐसे टेस्ट जो liver के function को चेक करने के लिए किए जाते हैं। तो liver function test एक ग्रुप ऑफ टेस्ट होता है जिसमें बहुत सारे टेस्ट किए जाते हैं, जिसमें हम liver के एंजाइम्स को, प्रोटीन्स को और पिगमेंट्स को चेक करते हैं। तो चलिए जानते हैं liver function test के बारे में। ये हम एक ब्लड टेस्ट रिपोर्ट देख सकते हैं डिस्प्ले पे। इसमें हम देख सकते हैं कि इसमें कुछ टेस्ट दिए हुए हैं जो कि पेशेंट के किए गए हैं। दूसरा हम रिजल्ट भी देख सकते हैं कि पेशेंट की क्या नॉर्मल वैल्यू आई है। नेक्स्ट हम देख सकते हैं बायोलॉजिकल रेफरेंस इंटरवल, मतलब जो हमारे पेशेंट की रेफरेंस वैल्यू कितनी होनी चाहिए, कितनी लिमिट होनी चाहिए। और नेक्स्ट है हमारा यूनिट, मतलब उसको किस यूनिट में लिया गया है। सबसे पहले जो टेस्ट किया गया है पेशेंट का वो है एलानिन अमीनो ट्रांसफरेज, जिसको हम ALT या फिर SGPT के नाम से भी जानते हैं। SGPT का फुल फॉर्म होता है serum serum glutamic pyruvic transaminase test. तो जो रेफरेंस वैल्यू होनी चाहिए पेशेंट की वो होनी चाहिए 34 यूनिट पर लीटर, जबकि जो पेशेंट की रिजल्ट आ रहा है वो आ रहा है two two six point two, जो कि नॉर्मल से बहुत ज़्यादा हाई है। दूसरा हमारा जो टेस्ट है वो है एस्पार्टेट अमीनो ट्रांसफरेज, या फिर हम इसको कहते हैं SGOT। तो SGOT का फुल फॉर्म होता है serum glutamic oxalo acetic transaminase. तो इसकी जो नॉर्मल वैल्यू होनी चाहिए वो होनी चाहिए लगभग ज़ीरो से थर्टी वन यूनिट पर लीटर, लेकिन जो पेशेंट का है वो है हमारा नाइन्टी सिक्स पॉइंट एट, ये भी हमारा नॉर्मल से बहुत ज़्यादा हाई है। आइए समझ लेते हैं इन दोनों के बारे में। तो जो ये S G O T and S G P T, ये जो हमारे दोनों एंजाइम्स हैं वो liver की सेल्स सिक्रीट करती हैं। तो किसी भी बीमारी की वजह से अगर हमारे जो liver की सेल्स डैमेज हो रही हैं, चाहे अल्कोहल की कंडीशंस में, हेपेटाइटिस की कंडीशंस में, या फिर और भी कंडीशंस होती हैं जिसकी वजह से अगर liver की सेल्स जो है वो डैमेज हो रही हैं, बर्स्ट हो रही हैं, तो उनमें जो उनके सेल्स में जो ये एंजाइम्स होते हैं ये दोनों हमारे ब्लड में आ जाते हैं। तो जिस वजह से क्या होता है, ये SGOT और SGPT का जो लेवल है वो बढ़ा हुआ देखने को मिलता है। नेक्स्ट हमारा जो टेस्ट है वो है Bilirubin. जो सीरम Bilirubin होता है इसमें हम totalbilirubin देखते हैं, मतलब indirectbilirubin और डायरेक्ट directbilirubin को चेक करते हैं। तो ये तीनों चीज़ें देखी जाती हैं। तो क्या होता है ये Bilirubin, थोड़ा सा देख लेते हैं। Bilirubin एक पिगमेंट होता है जो आरबीसी के टूटने से बनता है। आरबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल्स। आरबीसी की जो लाइफ होती है वो 120 दिन की होती है। तो 120 दिन के बाद ये जो आरबीसी है वो है हमारी डिस्ट्रक्ट हो जाती है, या फिर कह सकते हैं कि टूट जाती है हमारे बॉडी के एक ऑर्गन जिसको हम बोलते हैं स्प्लीन में जाकर। तो इसके टूटने से हमें आरबीसी से निकलता है हमारा हीमोग्लोबिन।
और फिर हीमोग्लोबिन के टूटने के बाद आयरन और दूसरे सबस्टेंस निकलते हैं। तो आयरन को बॉडी फिर से यूज़ कर लेती है, लेकिन जो दूसरे सबस्टेंस है उससे बनता है हमारा Bilirubin. तो ये जो Bilirubin होता है उसे हम कहते हैं अनकंजुगेटेड और कंजुगेटेड, ये दो टाइप से बनता है, या फिर इसको हम कह सकते हैं कि डायरेक्ट और indirect bilirubin. तो ये जो directbilirubin होता है वो हमारा वाटर में डिज़ोल्व हो जाता है, घुल जाता है पानी में, तो इसलिए ये हमारा ब्लड में भी आराम से घुल जाता है और बॉडी के थ्रू निकल जाता है ये यूरिन से या फिर हमारे स्टूल के थ्रू। लेकिन जो indirect हमारा Bilirubin होता है वो पानी में घुल नहीं पाता है, जिस वजह से क्या होता है ये बॉडी से बाहर नहीं निकल पाता है। तो उस कंडीशंस में क्या होता है, एक प्रोटीन्स होती है हमारी liver में albumin, वो क्या करती है Bilirubin को लेकर आती है हमारे liver के पास। फिर liver जो है उसको प्रोसेस करता है, indirect को डायरेक्ट में कन्वर्ट करता है और डायरेक्ट में कन्वर्ट होने के बाद ये हमारा आराम से निकल जाता है बॉडी से यूरिन के थ्रू और हमारे जो मल के द्वार से निकल जाता है। तो जो totalbilirubin होता है वो सम होता है हमारा डायरेक्ट और indirect का। तो इसकी जो नॉर्मल वैल्यू होनी चाहिए तो directbilirubin की, तो वो होती है हम सॉरी जो हमारा totalbilirubin है उसकी जो वैल्यू होती है वो होती है हमारा जीरो जीरो से टू एम जी पर डी एल, और जबकि पेशेंट का आ रहा है ज़ीरो पॉइंट फोर्टी, मतलब ये नॉर्मल है, अंडर लिमिट है। और directbilirubin की होनी चाहिए ज़ीरो से zero point two M G पर डी एल, जबकि पेशेंट का है ज़ीरो पॉइंट वन एट, ये भी नॉर्मल है। और indirect की जो वैल्यू होनी चाहिए वो होनी चाहिए ज़ीरो पॉइंट वन से वन एम जी पर डी एल, जबकि पेशेंट का है ज़ीरो पॉइंट टू टू, तो ये भी हमारा नॉर्मल है। तो अगर हमारी बॉडी में इसका जो अमाउंट है वो नॉर्मल से ज़्यादा होता है तो इसका मतलब है कि हमें jaundice हो सकता है या फिर हम उसको कहते हैं कि पीलिया हो सकता है। तो directbilirubin की जो नॉर्मल वैल्यू होती है वो हम देख ही चुके हैं और indirect की भी देख चुके हैं। तो हीमोलाइटिक jaundice के केस में क्या होता है कि आरबीसी जो होता है वो बहुत जल्दी जल्दी टूटता है, जिसकी वजह से बहुत सारी Bilirubin बनती है और हमारा जो liver होता है इतने जल्दी जो Bilirubin है उसको बाहर बॉडी से नहीं निकाल पाता है। तो इस कंडीशंस में क्या होता है कि जो Bilirubin है वो इकट्ठा होता रहता है हमारे liver में, तो उस वजह से क्या होता है हमें हीमोलाइटिक jaundice होता है। तो इस कंडीशंस में क्या होता है जो हमारी indirectbilirubin है वो बढ़ जाती है। ये कई कंडीशंस में बढ़ा हुआ रहेगा, जैसे कि हीमोलाइटिक jaundice के केस में, स्प्लीन में कोई प्रॉब्लम है, मलेरिया के केस में, ऑटोइम्यून डिसीज़ के केस में, या फिर किडनी की कोई बीमारी है, इस केस में ये हमारा हीमोलाइटिक jaundice है वो बढ़ा हुआ देखने को मिल सकता है। इसके बाद हम देखते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव jaundice के बारे में। ऑब्स्ट्रक्टिव jaundice के केस में जो हमारा बाइल होता है वो आगे फ्लो नहीं कर पाता है। मतलब क्या होता है कि हमारा liver तो बाइल बना रहा होता है फूड के डाइजेशंस के लिए, लेकिन हाँ किसी वजह से अगर हमें गॉल ब्लैडर में, पित्त की थैली में स्टोन हो गया है, पथरी वगैरह हो गई है, तो जो हमारा bilirubin है वो आगे मूव नहीं कर पाता है हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में। अगर इंटेस्टाइन में पहुंचेगा तभी वो हमारा स्टूल के थ्रू बाहर निकलेगा, लेकिन क्योंकि ये किसी भी रुकाव की वजह से आगे मूव नहीं कर पाता तो उस कंडीशंस में क्या होता है कि जो bilirubin है वो हमारे liver में इकट्ठा होता रहता है। उस वजह से क्या होता है, हमें ऑब्स्ट्रक्टिव jaundice हो जाता है। इस कंडीशंस में जो हमारा directbilirubin है वो बढ़ा हुआ रहता है। इसके बाद आता है hepatitis jaundice, sorry hepatic jaundice. इस केस में हमारे जो liver के सेल्स हैं वो डैमेज हो जाती हैं, जिसकी वजह से liver directbilirubin को बॉडी से बाहर नहीं निकाल पाता है। तो इस वजह से क्या होगा कि directbilirubin हमारे ब्लड में आ जाता है, जिसकी वजह से इसका लेवल जो है वो बढ़ा हुआ बहुत रहता है। ये हो सकता है सिरोसिस ऑफ liver के केस में, हेपेटाइटिस में या फिर अल्कोहलिक हेपेटाइटिस के केस में। तो इस तरह से सीरम bilirubin jaundice की डायग्नोसिस में हेल्प करता है। और सीरम bilirubin से हमें पता चलता है कि हम मरीज में कोई jaundice तो नहीं है, अगर है तो किस वजह से है। नेक्स्ट है हमारा Alkaline Phosphatase Test. ये L A L P liver के अलावा बॉडी किसी की और भी ऑर्गन से रिलीज होता है, जैसे कि इंटेस्टाइन, किडनी, ब्रेन्स, तो यहाँ से भी ये रिलीज होता है। तो जब भी एल्कलाइन फॉस्फेट्स का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो ये इंडिकेट करता है कि पेशेंट को liver की बीमारी हो सकती है, जैसे कि सिरोसिस ऑफ liver, हेपेटाइटिस या बाइल डक्ट में कोई रुकाव हो सकता है। एल्कलाइन फॉस्फेट के लेवल बढ़े हुए हैं और liver की कोई बीमारी नहीं है तो इसका मतलब है कि बोन से कोई रिलेटेड बीमारी हो सकती है, जैसे कि bone disease, tumour, Paget's disease, ricket या बोन की कोई बीमारी हो सकती है। तो इसकी जो नॉर्मल वैल्यू की हम बात करें तो इसकी जो नॉर्मल वैल्यू होनी चाहिए वो 42 से 98 यूनिट पर लीटर होनी चाहिए, जबकि पेशेंट की है 288, मतलब ये नॉर्मल से बहुत ज़्यादा हाई है। नेक्स्ट है हमारा टोटल प्रोटीन सीरम टेस्ट। इसमें देखा जाता है albumin और ग्लोबुलिन को। तो जो albumin और ग्लोबुलिन होता है वो क्या होती है, हमारी जो liver की प्रोटीन्स होती है। तो हमारा जो liver होता है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रोटीन्स बनाता है, जिसको हम albumin और ग्लोबुलिन कहते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं albumin की। तो जो प्रोटीन होता है वो हमारे liver में बनता है और इसका क्या काम होता है कि ब्लड को ब्लड वेसल से बाहर नहीं आने देना, मतलब लीक नहीं होने देना। तो इसकी वजह से हमारा जो ब्लड है ब्लड वेसल से में ही रहता है, उससे लीक नहीं होता है। और इसका और भी इम्पोर्टेंट काम है कि जो सबस्टेंस होते हैं जैसे कि विटामिन्स हो गए और हमारा एंजाइम्स वगैरह हो गए, हार्मोन्स हो गए, इनको कैरी करना, मतलब एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने का काम करना। तो अगर ब्लड में albumin का स्तर कम आता है तो इसका मतलब liver में कोई डिसीज़ है या फिर liver damage हो रहा है, जिसकी वजह से liver में ये प्रोटीन्स बन नहीं पा रही हैं।
नॉर्मल वैल्यू की बात करी जाए तो जो टोटल प्रोटीन्स होनी होती है उसकी जो नॉर्मल वैल्यू होती है 6.4 से 8.3 ग्राम पर डीएल होती है, जबकि जो पेशेंट की वैल्यू है वो है 6.6, मतलब ये नॉर्मल है। नेक्स्ट है हमारा एल्बुमिन प्रोटीन्स, तो इसकी जो वैल्यू होनी चाहिए वो 3.5 से 5.2 ग्राम पर डीएल होनी चाहिए, और जिसकी जो लेकिन जो पेशेंट की वैल्यू है वो है 3.9, तो ये भी हमारा अंडर लिमिट है। इन सारे पैरामीटर्स के बारे में मैंने ऑलरेडी सेपरेट वीडियो में बनाया हुआ है, उसमें मैंने डिटेल्स में डिस्कस किया है, तो आप एक बार वो अगर वीडियोस देख लेंगे तो नॉर्मली हम टेस्ट रिपोर्ट को और आसानी से समझ सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।